नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, धन्यवाद। तो गाइज, आज हम डिस्कस करेंगे RattanIndiapower के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं, कहाँ इस शेयर का सपोर्ट बनेगा और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए जो है गाइस क्लियर कर देंगे। तो वीडियो के एंड तक जरूर बने रहेगा। तो गाइस, सबसे पहले जो कंपनी के फंडामेंटल डिस्कस कर ले तो कंपनी का स्टॉक ना ही ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में, लेकिन कंपनी की जो annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है नेगेटिव में गाइस। कंपनी के जो डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर है वो भी नेगेटिव में है। तो गाइस, आपको पता है कंपनी पे काफ़ी ज़्यादा जो है डेप्ट इकट्ठा हुआ था और कंपनी का जो क्वार्टर रिजल्ट थे वो हर क्वार्टर में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है ख़राब आते थे और काफ़ी ज़्यादा लॉस जो है कंपनी ने पोस्ट किया है। तो इसकी वजह से आप देखते हैं इसके स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा हमें जो है करेक्शन देखने को मिला और कंपनी का स्टॉक जो है इसकी वजह से अपने 50 डे डेमा की जो मूविंग एवरेज है और 200 डे डेमा की जो मूविंग एवरेज है उसके नीचे जो है स्लिप आउट हुआ। लेकिन हमें थोड़ी जैसी जो है बाइंग निचले लेवल से देखने को मिली कि एक हैमर कैंडल जो है नीचे बनी और एक रिवर्सल जो है हमें स्टॉक में देखने को मिला। तो गाइज, मैं आपको यही राय दूंगा, अगर आप रतन इंडिया पे जो है इन्वेस्टेड है तो आप लोग जो है अभी स्टॉक में जो है ज़्यादा हैवी पोजीशंस मत बनाइए, क्योंकि कंपनी के स्टॉक में अभी भी हमें जो है गिरावट देखने को मिल सकती है। कंपनी के जो प्रमोटर्स है उन्होंने कहा है कि वो जो है डेप्ट को कम करेंगे, जिससे आने वाले टाइम में जो है कंपनी के शेयर जो प्लेज्ड है बैंक के वहाँ वो अनप्लेज होंगे और कंपनी में जो है डेप्ट जो है कम होगा। लेकिन अभी भी जो है कंपनी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है और अभी भी कंपनी में हमें जो है पेन देखने को मिल सकता है। तो मैं आपको यही राय दूंगा, थोड़ा सोच समझ के इस शेयर में निवेश कीजिएगा। और अब हम आपको चार्ट्स में जो है क्लियर करिए देंगे इसका एनालिसिस। जब अब हम डिस्कस करेंगे रतन इंडिया के बारे में, क्या आपको इस शेयर पर निवेश करना चाहिए और यहाँ पे जो है इस शेयर में आने वाले टाइम में क्या आपको फिर से जो है सत्तर रुपये के टारगेट देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस शेयर में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है करेक्शन अपर लेवल से हमें जो है देखने को मिली और काफ़ी गिरावट जो है शेयर में बनी। तो गाइस, जिस हिसाब से चार्ट में यहाँ पे सेटअप बन रहा है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हैमर कैंडल जो है बनी और उसके बाद जो है यहाँ पे एक हमें ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिला, लेकिन फिर से हमें जो एक सेलिंग कैंडल अप साइड में देखने को मिली। तो जो इसका अपवर्ड ट्रेंड बना था उसे इसने जो है जेपटाइज कर दिया। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो था ये जो थी ये हैमर कैंडल थी, यहाँ से एक अपवर्ड ट्रेंड बना, लेकिन यहाँ पे जो है फिर से एक सेलिंग कैंडल बनी। तो यहाँ पे जो है ये ट्रेंड को जो है तोड़ दिया गया और जो है फिर से अब हमें लगता है यहाँ से आपको जो है डाउनवर्ड ट्रेंड जो है देखने को मिलेगा। तो मैं आपको यही राय दूंगा, रत्ना इंडिया में अभी जो है आपको ऐसे ही कंसोलिडेशन फेज देखने को मिलेगा और हमें नहीं लग रहा यहाँ पे जो है आपको ज़्यादा जो है अभी रैली देखने को मिलेगी। तो रतन इंडिया में अगर आप लोग इन्वेस्टेड हैं तो आप लोग अभी शेयर से निकल जाइए, क्योंकि अभी जो है पोटेंशियल ब्रेकआउट जो है हमें जो है अगर ये स्टॉक जो है 45 के टारगेट को निकालता है, उसके बाद ही जो है एक लॉन्ग लॉन्ग लेग रैली जो है स्टॉक में बन सकती है। तो गाइस रत्ना, रतन इंडिया को जो आप इस टाइम जो है सेल कीजिए और अपने पोर्टफोलियो में ऐड मत कीजिए। तो गाइस ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you guys.